नमस्ते अन्य सर्व विद्वजनों जोधपुर्थी आवेल जोधपुर्य उनिवर्सिटी ना हेडवधी डिपार्टमेंट कॉशल मेडम अने सर्व जिगनासुनों मरु विशयशे राजनितिगन कलिकाल सर्वगन हेम चंद्राचारिय निर्देशेला सैनापती ना गुणों अने शिक्षा परत्वे एक चिंतन राजा अत्वातो शाशक विशयक अवधर नाओ प्राचीन समय थीज अस्तित्वमाँ छें रुग्वेत मां प्रथम मंडड़, प्रथम सूक्त, प्रथम मंत्रमां पुरोहीत शब्द अपनाने ब्राप्त थाईशें तो पुरोहीत शब्द सासप पक्षनोज अर्थ द्योतित करेशें यासका शारियें, पुरह एनम दधती ए निर्वचन आपीनें पुरोहीत ना सामाजिक, धार्मिक तथा राजनैतिक असाधरन महत्व तरफ निर्देश कर्योशें जेने शासक, धार्मिक, राजनैतिक न्याय, दंडादी, व्योहार, संधी विग्रह, वगेरे कार्यों मां सर्वादिक महत्व आपें तेज पुरोहीत छें सासन व्यवस्थाना अंगबूत तत्वोना माल दंडो, वैदिक दाशरागना युद्ध होई, क्ये पछी रामायरना रामरावना युद्ध होई, महाभारतना कवरोपंडवना युद्ध होई, क्ये पछी पवराणिक कारना देवदानवना युद्ध होई, सत्यूग थी म अध्यावधी युद्धो सेनापती ना गुणों माटे नुतन परिगण नाओ आपता रहाशे। राजनीतीनो संदर्भ ए निती थी छे के जेना आधारे कोई राजा के शाशक समगरे राष्ट्रानू सेंचालन सवरक्षम करें। राजनीतीना सिमांकनो जोए तो राजानी योग्येता, गुण ग्रहिता, प्रबंधन, प्रजावत सलता, सैन्य अने सेनापती नी व्यवस्थां युद्धनीती, युद्धसेंचालन बगेरे राज्यना सप्तांगों मां समगर संबंदीत विशयोंनो समावेश ठै जाईशे राज्यना स्थाईत्व मांटे आ सप्तांगों पर भार्मुकवामा आविशें, जेमा राजा, अमात्य, कोश, दंड, मित्र, जनपद अने पूरनी गणना करवामा आविशें आज बाबतनू समर्थन, मनस्लुती मा पण करवामा आविशें, कामंदक तथा शुक्राचारिये पण, पोथ पोताना नितिसास्त्रों ना ग्रंथमा आ सप्तांगों पर भार्मुकी ने पोताना मन्तव्यों प्रस्तुत करेला जिशें आ परम्परामा बड अर्थात सेना विभागना मुख्य वड़ाने सेनापती केवामा आवेशें सेनापतीना गुडो विशयक चर्चां विबिन ग्रंथों मा उपलब्द थाई शें ए जेटला पन उपलब्दो प्रमाणों शे ए बधा प्रमाणों ने मरा सोधु पत्रमां में सामेल कर्याशे परंदू तेमना नामोलेक अत्रे प्रस्तुत करूशूं के रामायन ना एउध्याकांड मां महाभारत ना सभापरवमां उध्योग परवमां शांती परवमां मत्स्य पुराण अगनी पुराण विश्णु धर्मुत्तर पुराण मानसोल्लास काउटिल्येना अर्थ सास्त्रमां कामंद किया निदी सार्मां युक्ति कल्पतरों वग पुत्र जो देवोनों सेनापती होशें तोज दानवों सामें विजय प्राप्त करीशका सें। आम प्रत्येक युद्ध मां सेनापतीनु विशेस प्रयोजन होई शें। महा कवी भासना स्वक्नवासल दत्तम नाटक मां पॉन प्रध्योत महा सेन तरीकें। तेनी विशार सेनाने कारणें प्रसिद्ध हतों। दरेक समय मां सेनापतीनु पोतानु आग्मों विशिष्ट महत्वर होशें। आ युगमां प्रत्येक क्षेत्रमां निवडेली प्रग्नावाडा युग पुरुष कलिकाल सर्वग्न हेम चंद्राचारियं राजा कुमारपालना मार्गदर्शक गुरु हतां। जेम रामने विश्वामित्रों, पांडवोंने गुरु द्रोनाचारिय, चंद्रगुप्तने जानक्य, शिवाजीने समर्थ रामदास मडेयं। तेम राजा कुमारपालने हेम चंद्राचारिय गुरु स्थाने प्राप्त थाया हतां। राजा कुमारपालना सासनने सर्वोत कुरुष्ट बनावामा, सर्वरिते सुरक्षित बनावामा, आचारिय हेम चंद्रानों गुणों मोटो फाडो रहोजीन। तदं तर्गत कुमारपालनी सेनामा सेनापती केवा होगा जोईए। ते संदर्म मा तेना गुणों ने तथा लक्षणों ने व्यप्त करवा माटे, तेनी शिक्षण केवा प्रकारनी तालिम तेने मेडवेली होवी जुए। ते बद्धीज वाबतोंनी चडचा तेमने लध्व अरहननिती नामना राजनिती सास्त्रना ग्रंधमा करे लीशिम। तो हें जंद्राचारिय प्रणीत लध्व अरहननितीना प्रथव प्रक्रणमां। राजा तथा मंद्रियों ना गुणों तथा शिक्षा विशयक विशयोंनू निरूपण कर्यापची स्लोक नंबर 78 थी 85 सुधी ना आठ स्लोकों मा राजाना शासनकाड मा सैनिकोंने नियंत्रित करवा माटे तथा योजना बद्धरीते युद्ध मा जोडवा माटे केवा से सैनापतीनी पात्रता तथा महत्वने ध्यानमा राखिने हें चंद्राचारीय आदर्स सैनापतीना लक्षनों तथा तेना शिक्षा प्रापतीनों चिंतन रजु करिए बद्धा जस्लोकों में टाकेलाशे अनि एस लोकों मा आवता तेना लक्षनों अनुसार जित्ण 22 जि तेना पति मां सा माटे होवा जोई है तेनी भूमी का सूशे तेना अंतर्गतनी विशद चर्चापण में करी ज़े परंदु अत्यारे मात्र ए 32 लक्षणों जे सेना पति मांटे थवा मांटे आवश्यक छे त्यार पछी नी बिजी आठ स्लोकों मां चर्चा ए लक्षणों व्यक्ति ने कई रितनी तालिंके शिक्षा अपवी जोई है जैम आपने पन प्राध्यावक तरीके नियुकत था ये चे त्यार पछी रिफ्रेसर कोर्स ओरियेंटेशन कोर्स आपना माटे जरूड़ी छे एम सेना पति तरीके नियुकत थाया पछी एने कई रितनी रितनी तरीके चे वह सेना पति ये पन विश्चब चर्चा करीं जे थारे 32 लक्ष्म आवश्यक शै चे तरीके नापति माटे ते राध्यावक तरीके शेय पाध्यार से पना फखी हर्वं, एने अम प्रख्या अन मेम रितनी जानके माटे चे एम आज़ि वक्ता, मदूर वानी थी युक्त, निती सास्त्रना अर्थमा प्रविन, पोताना कर्तवेना विशेमा सावधान, दुरन देशी, समस्त सास्त्रों ना अगनाता, युद्ध विदीनो जानकार, चक्रव्यूह समरचना तथा व्यूहोने बेदवामा निपूर, लोकोना छड पटने तथा मनोभावोने स्पष्ट जाननारों, वीर, हजारों कार्यों करवामा कुषड, स्वामी वक्त, प्रजाब्रिय, प्रसन ननेत्रों वाडों, अने गुणों वाडों, सत्रुओं मां बई उत्पन्न करवावाडों, लोगने वशन थनारों, राजियना कार्यों कर नेयोगिय क्षेत्र नी उची नीची भूमी पाणी, पर्वत अने किल्लाना विशे मा कुषण अने प्रखार ना विशंकिल्लाओ ना भेधन मा कुषण सत्रोयो नी सेना तोडवा na उपाई जानवा वाडो अने सत्रोयो ना ज़ प्रयत्नोंथी जीतवा वाडो आवा 32 प्रकार्ना स्रेष्ट गुणों थी युक्त व्यक्तीज सेनापती थवाने माटे योगियस छें आ लक्षणों तथा गुणों जे नामा होई तेने जे सेनापती पदे नियुक्त करवा जोईए आ मापदंडोंने आधारे थएली नियुक्तीने कारणे राजा, राजिय तथा सैन्यनी सर्वरीते सुरक्षा संभवीत बने शें उप्रोक्त बत्रीस लक्षणों थी युक्त व्यक्ती सेनापती पदे नियुक्त थाई तो तेनी सज्जता माटे आवश्यक शिक्षाना धुरणों केवा होवा जोईए ते तरफ पन हें जंद्राचारिये निर्देश करेल छें पात्रत आधरावनार व्यक्ती ने शिक्षित दिक्षित करवो पर जरूरी छे आथी ते अंगे स्लोक नमबर 86 थी निर्व्यासी सुधी वर्णन करीने मार्गदर्सना प्युशे केर सेनापती ने कया-कया प्रकारनी तालीम अप्पीजुए जेमा सारीरिक तालीम उप्रांध मानसीक मनोवईग्नानिक कोटन नीती दंडन बेड बद्धिज नीतियोंने केवरी ते खुशोर्ता थी एक करी सके ते माटे नी तालीम व्यक्त करीशें एमानी केटलिक रजु करूशु के सेनापती बुद्धी अने बाहु बढ़ती सत्रू ना बढ़नो भंग करनार हो जोई ये एनावाटे तेने तालीम अप्पी सत्रू पक्षे विश्वास न करे तेम तैयार करो अन्य पक्षना राज्यमा पहुँची ने आडस के आदनो करे तेरी ते सज्ज करो सत्रू पक्षनी सेनामा सैन्यानी संख्या गटती होई छता स्वाप्रयत्न न छोडे तेवी तालीम अप्पी देश, काड, सैन्य, पक्ष, सडभूर तथा सकती ने ध्यानमा राखी सत्रू साथे युद्ध करे पोताना राजाने विजही ब नावा माटे पोताना प्राणना भोगे पन फरज निभावे तेवी मानसिक्ता निर्मे एत्त थाई, ते माटे गुरूद्वारा दंड नायक सैनापती ने उत्तम सिक्षान आपवू जोईये, प्रदान करवू जोईयें, आम आ सिक्षन सा माटे कया कया काया काउशल्यने वर्दीत करेशे, तेवी शयक चर्चा आव शोध पत्रमा करवा मावीशें, तो आम आचारिय हेम चंद्राचारिये सेनापती ना लक्षणों, गुणों, शिक्षा वगेरेनी नीती स्पष्ट करीशें, अने जगतने मार्गदर्सन आपवामां साहित्य हम्मेसा प्रभाव अग्रेसर रही हुशें, गोर्जर एस्वर कुमार पाणे, हेम चंद्राचारिये ने पोताना गुरुमान्या हता, अने पोताना जीवननू, तेमे जुशासन नू सुकान, हेम चंद्राचारिये दर्साविल्ला मारगेज, आगण वधारता हता, तेमनों प्रयातना हतो, के तेम्दू शासन एवु होवु जोईए के जेमा प्रजानी बाहिया अने आंतरिक सम्रुद्धी वदती जाई अने कुमार पाड़ना सासन ने सर्वरिते स्रेष्ट बनाववा जगतने उपदेश मणी सके तेवो ग्रंथ लद्व अरहन निती द्वारा हेम चंद्राचारिये राज निती नो एक उत्तम ग्रंथ समाजने अर समर्पीत कर्योशें शुक्रा नीती, विदूर नीती, चानक्य नीती अने लग्व अरहन नीती आ चारे ग्रंथ भार्तिय निती सास्त्राना महान मार्गदर्श ग्रंथ शे आधना समय मापन ते इटलाज ब्रस्तु चे जिटला ए समय रचाया इटलाज अस्तु दन्यवाद